नमस्कार। पहले हम आपको टॉपिक के बारे में बताते हैं। हम आपको बताएंगे कि जो चिड़िया हैं वो high voltage power line में बैठती हैं तो उनको electric shock क्यों नहीं लगता। दूसरा पॉइंट है जो कि पहले का उल्टा है कि high voltage power line से चिड़ियों को शॉक कैसे लगता है। और तीसरा पॉइंट है कि क्या 33 केवी low voltage high voltage से ज़्यादा डेंजर होता है चिड़ियों के लिए। कायदे में ज़्यादा वोल्टेज ज़्यादा डेंजर होना चाहिए, मगर मैं कह रहा हूँ क्या लो वोल्टेज ज़्यादा डेंजर होता है। ये सब आज हम आपको बताएंगे। अब पहले हम आपको कंसेप्ट बताते हैं। देखिए, ये एसी सप्लाई है या डीसी सप्लाई है, कोई भी हो, ये दो वायर जा रहे हैं और यहाँ पर कोई चिड़िया है या कोई व्यक्ति है या कोई जानवर है, तो इनको शॉक लगने के लिए ज़रूरी है कि इनकी बॉडी से करंट बहे। और करंट बहने के लिए क्या चाहिए कि वोल्टेज का होना ज़रूरी है और सर्किट भी कंप्लीट हो। तो जब वोल्टेज होगा और करंट बहने के लिए सर्किट कंप्लीट होगा तब शॉक लगता है। ऐसा नहीं है कि करंट ज़्यादा डेंजर है या वोल्टेज ज़्यादा डेंजर है, दोनों ही चाहिए, ठीक है। मगर कभी-कभी क्या होता है कि सर्किट कंप्लीट ना हो, जैसे यहाँ पे हमने तोड़ दिया तो भी शॉक लग जाता है। हम आपको ये भी बताएंगे, आप आज ज़रूर पूरा वीडियो देखिए। हम कई चीज़ें ऐसी बताएंगे जिसकी नॉलेज शायद आपको पहली बार मिल रही हो। यहाँ पे मैंने थ्री फेज सप्लाई दिखाई है, high voltage transmission लाइन। ये आर फेस का वायर है, ये वाई फेस का और ये बी फेस का, और ये अर्थ है। आर और वाई के बीच में मैंने एक लोड दिखा रखा है। बाकी दो फेस में भी लोड होगा लेकिन वो मैंने दिखाया नहीं है। और आर वायर पर चिड़िया बैठी हुई है। अब इस लोड के लिए देखिए करंट ऐसे बहेगी, ऐसे।
तो सर्किट कंप्लीट है तो इसमें करंट बह रही है। लेकिन चिड़िया के केस में सर्किट कंप्लीट नहीं। देखिए ऐसे, और यहाँ कहाँ जाएगी करंट? नहीं है ना? तो चिड़िया की बॉडी में कोई करंट नहीं बह रही। और मैंने बताया था कि शॉक लगने के लिए ज़रूरी है कि बॉडी में करंट बहे। अब चूंकि चिड़िया की बॉडी में करंट नहीं बह रही तो इसको शॉक नहीं लग रहा। लेकिन अगर कोई चीज़ आर फेस और ग्राउंड के बीच में होती या आर और वाई के बीच में कोई चिड़िया, जानवर, आदमी, तो उसको शॉक लगता। अब देखिए यहाँ पे हमने दो रेजिस्टेंस दिखाए हैं, एक ये जो वायर का रेजिस्टेंस है और एक ये जो चिड़िया का। ये जो चिड़िया है इस तार पर दो पैरों से बैठी है, तो दोनों पैरों के बीच में जो वायर है उसका ये रेजिस्टेंस है और दूसरा ये चिड़िया का है ऐसे रेजिस्टेंस। तो जो यहाँ से करंट आएगी वो ऐसे भी जा सकती है या फिर चिड़िया के थ्रू भी जा सकती है ऐसे। मगर होता क्या है कि जो वायर का रेजिस्टेंस है ना, इन दोनों पैरों के बीच के वायर का, वो करीब करीब जीरो होता है, तो सारी करंट इससे पास हो जाती है और चिड़िया से कोई करंट नहीं जाती। अगर ये रेजिस्टेंस ज़्यादा होता तो करंट चिड़िया की बॉडी से भी जाती और इसको प्रॉब्लम होती। तो high voltage wire पर जब कोई चिड़िया बैठी होती हैं तो उसको electric shock इसलिए नहीं लगता क्योंकि उसकी बॉडी से करंट नहीं बह रही है। अब हमने आपको बता तो दिया कि चिड़िया बैठी है और उसको शॉक नहीं लग रहा, मगर एक बात हम भूल जाते हैं कि जब यहाँ चिड़िया बैठी होगी तो बैठने से पहले और बैठने के बाद इसको उड़ना पड़ेगा। यहाँ पे आके बैठेगी तो उड़ कर आकर बैठेगी ना, और फिर जाएगी तो भी उड़ेगी। तो उड़ने में समस्या क्या आती है मैं आगे आपको बताता हूँ। अब यहाँ पर हमने फिर high voltage ट्रांसमिशन लाइन दिखाई है, मगर सिर्फ दो फेज दिखाए हैं, आर और वाई, बी नहीं दिखाया है। अब यहाँ से चिड़िया उड़ती हुई गुजरती है बैठने के लिए या जाने के लिए या वापस जाने के लिए, तो क्या होगा? ये देखिए, ये बड़ी सी चिड़िया है, ये eagle है। जो बड़े बड़े eagle पक्षी होते हैं उनको पंख फैला देने पर उनकी चौड़ाई दो मीटर से भी ज़्यादा हो जाती है।
तो ये उड़ता हुआ eagle आ रहा है, यहाँ से गुजर रहा है या इस पे बैठना चाहता है, तब क्या होगा? आप देखिए, ये ट्रांसमिशन लाइन के दो वायर हैं, मगर eagle का ये पोर्शन और ये पोर्शन वायर से टच हो गया, इधर आर फेस से टच हो गया और इधर वाई फेस से टच हो गया। तो अब क्या होगा? ऐसे करंट बहेगी, सर्किट कंप्लीट हो गया ना, तो पूरा high voltage eagle के अक्रॉस आ जाएगा या इस पक्षी के अक्रॉस आ जाएगा। और फिर eagle या पक्षी की क्या हालत होगी आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो उड़ते समय प्रॉब्लम आती है, लेकिन वहाँ आकर जब वो पक्षी बैठता है या उड़ के जाता है और पक्षी बड़ा है तो ये संभावना है कि वो दोनों लाइन को टच कर दे एक साथ और फिर इसके लिए समस्या पैदा हो जाएगी। अब हम दूसरा केस दिखाते हैं आपको। ये जो पक्षी उड़ के आ रहा है, ऐसा तो नहीं कि हमेशा ये यहाँ और यहाँ टच करे, हो सकता है ऐसा हो, ठीक है ना, इसकी भी तो संभावना है। तो इस केस में देखिए, ये यहाँ पे टच कर रहा है लेकिन यहाँ टच नहीं कर रहा। अब क्या होता है कि high voltage transmission line में आर और वाई के बीच में कुछ दूरी होनी चाहिए, जैसे कि यहाँ पर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक इतनी दूरी है, है ना। लेकिन जब पक्षी का एक सिरा पर का यहाँ टच हो गया तो ये आर फेस यहाँ तक आ गया, आ गया ना। अब आर और वाई फेस के बीच की दूरी कम हो गई। जब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कम हो जाएगा तो यहाँ पे फ्लैश ओवर हो जाता है। फ्लैश ओवर होने से यहाँ आर्किंग होने लगती है और सर्किट कंप्लीट हो जाता है और फिर फुल करंट बहने लगेगी और इसको फिर प्रॉब्लम होगा। तो यहाँ पर पक्षी छू नहीं रहा, देखिए करंट नहीं बह रही थी शुरू में। हमने आपको बताया था ना, कभी-कभी सर्किट कंप्लीट नहीं होता फिर भी शॉक लगता है। ये वही कंडीशन है। सर्किट शुरू में कंप्लीट नहीं था लेकिन फ्लैश ओवर की वजह से कंप्लीट हो गया और करंट बहने लगी और इसको प्रॉब्लम हो गई। ये भी हो सकता है कि ये ऐसे जाए, ऊपर जगह हो तो भी यही प्रॉब्लम होगी, यहाँ पर फ्लैश ओवर हो जाएगा। हम लोग बात करते रहते हैं कि चिड़िया high voltage तार पे बैठती है, उसको कुछ नहीं होता। वो समस्या नहीं है। समस्या बहुत से देशों में ये है कि जो चिड़ियाएं हैं, खासतौर से बड़ी वाली, उनको electric shock लगता है और उनकी डेथ हो जाती है या काफ़ी नुकसान पहुंचता है।
तो हम कहते रहते हैं कि तार पे चिड़िया बैठी तो उसको शौक नहीं लगेगा, वो प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ पे बैठने के लिए वो उड़ के आएगी ना, उस समय प्रॉब्लम होगा, ख़ास तौर से जो बड़ी चिड़िया हैं उनको, क्योंकि वो काफ़ी जगह घेर लेती हैं। छोटी चिड़ियों को ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी। कई देशों में ये बहुत बड़ी समस्या हो गई है कि जो चिड़ियाँ हैं उनको electric shock लगता है और उनको नुकसान पहुँच रहा है। आपने नोटिस किया होगा कि टाइटल में हमने एक बड़ा eagle भी दिखाया था, ये दिखाया था ना। वो क्या है कि ये दोनों मैंने घर में बनाए, इसमें मुझे बहुत टाइम लगा। पहले मैंने ये बनाया, फिर और ड्राइंग बनाने लगे तो पता चला कि ये इतना बड़ा हो गया कि मैं समझा नहीं पाऊँगा, तो मैंने दूसरा बनाया छोटा, मगर ये भी आपको दिखा दिया क्योंकि कई घंटे लगे थे इसको बनाने में। वो जो छोटी चिड़िया दिखाई थी यहाँ पे बैठी हुई, वो भी घर में ही बनाई है। कई दिन लग गए मुझको ड्राइंग बनाने में। इनको मैंने 10-11 बार बना बना के फेंका है, तब कहीं जाके मुझसे कुछ थोड़ा सा बना है। अब हम आपको बताएंगे कि कम वोल्टेज ज़्यादा वोल्टेज से ज़्यादा डेंजरस क्यों है चिड़ियों के लिए। विचित्र बात लगती है ना कि वोल्टेज ज़्यादा है तो ज़्यादा खतरा होना चाहिए, वोल्टेज कम है तो कम खतरा होना चाहिए, मगर ऐसा नहीं है। मैं बताता हूँ क्यों। मान लीजिए ये एक चिड़िया है, ये चिड़िया उड़ती हुई आ रही है, ठीक है, और ये 33 केवी लाइन है। तो चिड़िया का साइज ऐसा है कि इसने इधर भी और इधर भी आर फेस और वाई फेस दोनों को छू लिया, तो सर्किट कंप्लीट हो गया। तो इसको नुकसान होगा चिड़िया को। यही चिड़िया जब इधर जाएगी तो ना इधर छुएगी ना इधर छुएगी, या हो सकता है एक तरफ छुए। तो जो छोटी चिड़िया होती हैं उनके लिए लो वोल्टेज ज़्यादा प्रॉब्लम है और high voltage कम प्रॉब्लम है। वो इसलिए कि high voltage में तारों के बीच का गैप ज़्यादा होता है और लो वोल्टेज में तारों के बीच का गैप कम होता है। कम गैप की वजह से उन्हें प्रॉब्लम होती है और उनके पंख दोनों तारों को छू जाते हैं। उसके बाद ये जो चिड़िया होती हैं ट्रांसफार्मर में बैठ जाती हैं, ट्रांसफार्मर में घोंसले बना लेते हैं।
तो इन सभी चीज़ों की वजह से इनको प्रॉब्लम होती है। जो eagle है, वो बहुत बड़े बड़े घोंसले बनाती है चिड़िया। वो घोंसले बनाने से वो आके घोंसले में रहती थी और उनको शौक लगता था तो उनको प्रॉब्लम होती थी। तो एक देश में उन्होंने क्या किया, एक और पोल नकली खड़ा कर दिया। वो नकली पोल ऐसा था कि चिड़िया को उस पर घोंसला बनाने में आराम लगे। तो चिड़ियों ने high voltage टावर की बजाय बगल में जो आरामदायक खंभा था उस पर घोंसला बनाना शुरू कर दिया और इस तरह उनको नुकसान कम होने लगा या नहीं होने लगा। दुनिया में लोग कैसे कैसे तरीके खोजते हैं चिड़ियों को बचाने के लिए। और जो बड़ी चिड़िया होती हैं वो high voltage ना हो, लो वोल्टेज हो। जैसे घरों के आगे 220 वोल्ट तार होता है, वहाँ पे ये बैठ जाए आके, तो भी ये संभावना है कि ये दोनों तारों को बैठे बैठे ही छू ले, एक पैर से और एक पूंछ से। और चूँकि ये बहुत बड़ी साइज़ की है तो एक पैर उसका या दोनों पैर उसका एक फेस में हो और पूंछ से वो दूसरा तार टच करे तो भी उसको शौक लग जाएगा। अब आज यहीं समाप्त करते हैं।